वे आगे था। प्रेंड्स वागत है आपका विर्बी दावस एंजिनेटिंग अज हम ब्रिक्स की सी्रीज उस्टाट करने वाले हैं जो की बूत ज्यादा इंपोर्टेंट वीडिंग मेटिरियल हैं अज ब्रिक्स की ये फर्स्ट सीरीज ए जिसमल्ट परट में हम देखेंगे basic of bricks और bricks के component के बारे में तो चलिए देखते हैं होता क्या है bricks are the most common used construction material ये जो होता है एक बहुत ही ज़्यादा मुख building trying या फिर भवन निर्मान के कारे में जो भी होता है तो उसमें bricks का बहुत ज़्यादा महत्पूर्ण योगदान होता है अब bricks बनती कैसे है और इसे किस तरह से बनाया जाता है यह सभी हम आने वाली सीरीज में देखेंगे और bricks के बारे में बहुत कुछ जानेंगे आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साइड में जो वेल आइकन उसे क्रेस कर ले जिससे हमारे लैटेस्ट वीडियो की नोटिफिक्शन आपको मिलती रह five fourth होता ह糖 got fire फिफ्ट होता हमारा magnesia अब यह सब होते हैं लेकिन component में इन के बारे में भी हम देख लेते हैं वेशिक्स में की होते क्या है और कितना इनका परसेंट डाला जाता है चलिए देखते हैं शिलीका के बारे में शिलीका जो है bricks में लगवख 50% क्यास पास डाली जाती है और यह रोकती है क्रेकिंग श्रिंकेज और आड़ी तेड़ी ना हो इसकारण तो यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होता है और इससे डियोरिविलेटी फगेरा ठेक होती है अब देखते हैं हम एलूमिना एलूमिना हमारे 20-30% यूज होता है और यह जो है responsible होता है हमारा plasticity characteristic के लिए और यह जो होता है अगर इसे हम ज्यादा डाल देते हैं है अलूमिना को तो bricks जो है shrink होती है और तेड़ी आड़ी हो सकती है सूखने के बाद थर्ड आता है हमारा lime जो कि 5% to 10% एक अच्छी bricks के लिए use किया जाता है और अगर हम इसको यह shrinkage होने से यह रोकता हम करती है और यह shrinkage होने नहीं देती bricks को लेकिन अगर यह ज़्यादा डाल दिया जाए लाइम को तो उस condition में जो bricks है हमारी वो शेप अपना खो देगी या तो फिर बेकाल डाइप के शेप में होगी मतलब एक perfect जो हमें size होता है उस size में नहीं बन पाएगी जिससे हमारे कार नहीं हो पाएंगे इसके लाद फूर्ट में आता हमारा iron oxide 5-7 परसेंट डाला जाता है हमारा जो की रेट कलर के लिए important होता है और यह हमारी imperability and durability को improve करता है iron oxide और जो strength साथ ही साथ strength और hardness भी provide करता है लेकिन अगर जैसे कि इसकी ज्यादा कर दिया जाए मात्रा तो इससे भी दिक्कत होती है तो यह हमारा हुआ iron oxide अब हम देखेंगे magnesium के बारे में एक good dig जो होती है उसके लिए magnesium की जो मात्रा है लगबग एक परसेंट के आसपा सब यूज कर सकते हैं और यह जो होती है अगर ज्यादा डाल दिया जाए तो डिकी और बहुत सारी responsibilities होती है जो की दिक्कत करती है लेकिन सबसे ज्यादा इ responsible होती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें मिलते हैं next part में तब तक के लिए thank you